आज हम थोड़ा विस्तार से जानेंगे देवों के उत्पन्न होने या पैदा होने के बारे में कि वे कैसे, कहाँ, कब पैदा होते हैं, पैदा होते ही क्या होता है। प्राय हर जन्म लेने वाले व्यक्ति को गर्भ से होकर यानी गर्भ के दुखों को झेल कर बाहर आना होता है। गर्भ के गंदगी भरे माहौल में भले मनुष्य या पशु पक्षी हो या फिर नरक के जीव हो, उस दुख से गुजर कर बाहर आना ही होता है। इनमें सबसे ज़्यादा दुख भरा जन्म नरक के जीवों का होता है। वे लोहे की संकरे मुंह वाली कुंभियों में पैदा होते हैं, जिसमें से निकलते निकलते ही उनका शरीर टुकड़ों टुकड़ों में कट जाता है। उसके बाद पशु पक्षी का गर्भ आता है, जिनके जन्म लेते ही जान का खतरा मंडराता रहता है कि कहीं कोई खा न ले या मार न दे। उसके पश्चात मनुष्य का आता है, जो कि नौ महीने गर्भ में रहने के बाद बाहर आता है। पर सबसे सुखमय जन्म होता है देवों का। न गर्भ की मलमूत्र की गंदगी, न महीनों का इंतजार, न किसी शत्रु का भय। सुगंधित वातावरण में कोमल सैया पर कैसे देवों का जन्म होता है वो आज हम जानेंगे। तो देवों की उत्पत्ति उत्पाद सैया में होती है। ऐसी उत्पाद सैयाएँ संख्यात योजन वाले देवलोक में संख्यात है और असंख्यात योजन वाले देवलोक में असंख्यात है। उन सैयाओं पर देवदुष्य वस्त्र ढका रहता है। धर्मात्मा और पुण्य आत्मा जीव जब उसमें उत्पन्न होते हैं तो वो अंगारों पर डाली हुई रोटी के समान फूल जाती है। तब पास में रहे हुए देव उस विमान में घंटानाद करते हैं और उसकी अधीनता वाले सभी विमानों में घंटे का नाद हो जाता है। घंटानाद सुनकर देव और देवियां उस उत्पाद सैया के पास इकट्ठा हो जाते हैं और जय जयकार की ध्वनि से विमान गूंज उठता है। अंतर्मुहूर्त के बाद उत्पन्न हुआ देव पांचों पर्याप्तियों से पर्याप्त होकर तरुण या युवा वय वाले के समान शरीर को धारण करके देवदुष्य वस्त्रों से शरीर को आच्छादित करके बैठ जाता है। इसके बाद वे अन्य देव उससे पूछते हैं, आपने ऐसा कौन सा शुभ कार्य किया जिससे आप देवलोक में आए और हमारे नाथ बने। तब वो देव अपने अवधि ज्ञान से अपना पूर्व जन्म देखता है और उन्हें बताता है। अपने पूर्व जन्म के परिवार वालों को ये सूचना देने के लिए कि मैं मरकर देवयोनि में पैदा हुआ हूँ, आप सब मेरी चिंता न करें। वो जाने के लिए उद्यत होता है तो सारे देव उसे रोक देते हैं और कहते हैं, अभी तो तुम उत्पन्न हुए हो, अभी ही क्यों जा रहे हो, बाद में चले जाना, पहले देवलोक के सुखों को तो भोग लो, देख लो, जान लो, फिर चले जाना।
देवों की बातों में आकर नया उत्पन्न हुआ देव फिर सोचता है, पहले थोड़ा देवलोक के बारे में ही जान लूँ, फिर परिवार वालों से मिल लूँगा। इसके बाद अन्य देव जो कि अनेक या गंधर्व जाति के होते हैं, वे अपनी दाई भुजा से 108 कुमार और बाई भुजा से 108 कुमारियां निकालकर 32 प्रकार का नाटक करते हैं और 49 प्रकार के वाद्यों के साथ 6 राग और 36 रागनियाँ मधुर स्वर से आलापते हैं। इसे देखने और सुनने में ही मनुष्य लोक के 2000 वर्ष पूरे हो जाते हैं। फिर जब उस देव को लगता है अब परिवार वालों के पास जाना चाहिए, तब तक पूरा परिवार मृत्यु को प्राप्त कर चुका होता है, क्योंकि देवलोक के सुखों में, दिव्य भोगों में समय कैसे जाता है पता ही नहीं चलता और यहाँ मनुष्य लोक की कई पीढ़ियाँ समाप्त हो जाती है। पर जो देव पूर्व जन्म में वचनबद्ध होते हैं, वे हर हाल में अपने परिवार वालों से मिलने आते हैं। तो ये थी संक्षिप्त जानकारी देवों के उत्पन्न होने की। आज का प्रश्न है, सबसे सर्वश्रेष्ठ देव कौन होते हैं? कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।